ईसाई लोगों के स्कूल में अगर बिरसा मुंडा आज पढ़ाई नहीं किया होता, आज हमारा झारखंड बिरसा मुंडा का नाम नहीं आता। उली हत्तू के 75% पूर्वजों ने माना है, उस ईसाइयों की मैं बात कर रहा हूँ। दोस्तों, आप हमें कमेंट करके बताइए, ऐसा पद्धति, ऐसा रीति रिवाज हिंदू धर्म में अपनाया है या नहीं, आप हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा, क्योंकि मुझे आपका कमेंट इंतजार रहेगा। आदिवासी की परंपरा, आदिवासी की सभ्यता, आदिवासी की रीति रिवाज जिसे सरकार ने कस्टमरी लॉ कहा है, और उस परंपरा को कोई तोड़ नहीं सकता, कोई बदल नहीं सकता। ऐसा रीति रिवाज हिंदू धर्म में आपने देखा क्या? कमेंट में जरूर बताइएगा। आदिवासी आप कहते हैं आज जाति के नाम पे, धर्म के नाम पे आज भड़काने का काम करते हैं। आज मैं आप ही लोगों से पूछता हूं कि हिंदू धर्म में आदिवासी की रीति रिवाज को, आदिवासी की परंपरा को अपना के रखा है या नहीं, कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा। नमस्कार, जोहार, आप देख रहे हैं मुंडारी टीवी। दोस्तों, आज हम बात करने वाले हैं कि आदिवासी की परंपरा, आदिवासी की रीति रिवाज, ईसाई धर्म मानने वाले किस तरह से उस पूर्वज की परंपरा को, पूर्वज की व्यवस्था को किस तरह से कायम करके रखा है, आज हम इसी के बारे में बात करेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं। दोस्तों, शुरू से अंत तक आप देखते हैं, इसके लिए भी धन्यवाद। जब आदिवासी पूर्वज इस झारखंड में रहने वाले, छोटनागपुर में रहने वाले आदिवासी की मैं बात कर रहा हूँ, उस आदिवासी की जब कलकत्ता में मिशनरी, जब कलकत्ता में मिशनरी आके रुका, उस स्थिति में जब इस छोटनागपुर के आदिवासी मूल निवासी जब कलकत्ता में रेजा कूली का काम कर रहे थे, ऐसे स्थिति में वहाँ कोलकाता में उस मिशनरी लोगों से भेंट मुलाकात हुआ और भेंट मुलाकात होने के बाद उन लोग को देखा, वो लोग बेरोजगार, गरीब, लाचार पाया गया और उस लोग को देख करके पूछा उन लोग से कि आप लोग कहाँ से आए हैं। जब पूर्वज लोग उस स्थिति में, उस समय में हम लोग की मुंडारी भाषा में बोलते हैं बोतोय, बोतोय पहन करके वहाँ रेजा कुली का काम करता था, जिससे देख करके मिशनरियों ने उस पर तरस खाया और उन लोग को पूछा कि आप लोग का गांव क्या है, आप लोग कहाँ से आए हैं। जब उस पूर्वज लोगों ने ये बताया कि हमारा गांव छोटनागपुर है, हम यहाँ पे रेजा कुली करने आए हैं। ये बात सुन करके उन लोग की हालत देख करके मिशनरियों ने देखा कि आप लोग का गांव कहाँ है। वही मिशनरी जहाँ कलकत्ता उस समय हुआ करता था, आज की तारीख में जब दिल्ली जैसे बड़े शहर कलकत्ता हुआ करता था, उस समय की बात कर रहा हूँ मैं। उस समय जब हमारे पूर्वज, इस छोटनागपुर के पूर्वज लोगों ने मिशनरियों को देखा, हालात को देखा, पूर्वजों की आदिवासी की हालत को देख करके समझा और उसकी हालतों पर तरस खाया, जिसके वजह से छोटनागपुर में मिशनरी लोग आया। और मिशनरी लोग आने के बाद यहाँ के भाषा, यहाँ के कस्टमरी लॉ, यहाँ की सारी जानकारी लेने के बाद अपनी धर्म प्रचार और उस सेवा का काम किया, जो कि स्वास्थ्य और शिक्षा का काम किया। आपने सही सुना, जितने भी झारखंड में कदम रखा उस मिशनरियों ने स्वास्थ्य, शिक्षा और व्यवस्था का काम किया। और आज वही मिशनरियों ने जितने भी झारखंड में जितने भी आप देख रहे हैं रेलवे स्टेशन, जहां भी आप देखोगे ईसाई मिशनरियों का ही देन है। आप सही सुन रहे हैं। और जहां जहां स्टेशन बनाया वहां पे अपनी मिशन, अपनी विद्यालय, अपनी आराधनालय बनाया। आपने सही सुना। लेकिन आज वहीं पे पढ़े लिखे लोग, वहीं पे पढ़े लिखे आदिवासी पढ़ लिख करके अपनी समाज के लिए जागरूक बनाया। आप उसका भी मैं सबूत देता हूँ। जयपाल सिंह मुंडा आप देख रहे हैं, जयपाल सिंह मुंडा इस नए मिशनरियों का देन है। और आप देख रहे हैं बिरसा मुंडा, बिरसा मुंडा भी ईसाई मिशनरियों का स्कूल से ही पढ़ करके अपने देश के लिए काम किया है। आप आदिवासी के क्षेत्र में रहते हैं, आपको ये पता होनी चाहिए कि मिशनरियों की देन से ही आज हमारी झारखंड को बिरसा मुंडा और मारंगों के जयपाल सिंह मुंडा जैसे क्रांतिकारी पैदा किया है। आपने सही सुना। आज उसी लोगों की कस्टमरी लॉ, आखिर आदिवासी लोगों की उस कस्टमरी लॉ को हम लोग जानेंगे कि क्या क्या वो लोग ने कायम करके रखा है। आज आप देख रहे हैं इस झारखंड में जितने भी जो भी क्रांतिकारी लाई है ईसाई मिशनरियों का ही ध्यान है। आपने सही सुना। आप ये बात गलत लगेगा, लेकिन आप रिकॉर्ड चेक कीजिए, कहीं पर भी ईसाई मिशनरी आया उस जगह पे ईसाई लोगों ने ही स्टेशन बनाया, विद्यालय खोला, बच्चों को पढ़ाया और इस झारखंड को उन्नति प्रगति की रास्ता पे ले आया। आपने सही सुना। आज हम वही आदिवासी लोग ईसाई धर्म को अपनाते हैं तो उसकी पद्धति, जो अपनी परंपरा, अपनी पूर्वज की पद्धति को किस तरह से अपनाए हैं, हम लोग इसी के बारे में जानेंगे। सबसे पहले तो जब बच्चा पैदा होता है, क्योंकि हमारे मानव सभ्यता में, हमारे मानव जिंदगी में तीन ऐसी घटनाएं हैं जिसे कोई नहीं बदल सकता: पैदा, बड़ा होना और बूढ़ा होके मर जाना। ये तीन घटनाएं हैं, बच्चा, जवानी, बुढ़ापा। ये तीन घटनाएं, मैं आपको तीन घटनाएं पर उसकी परंपरा, उसकी पूर्वज की परंपरा, आदिवासी की परंपरा पर किस तरह से व्यवस्था कायम करके रखा है, मैं आपको बताऊंगा। आप यकीन नहीं करिएगा, लेकिन आप रिसर्च कीजिएगा, खुद अपनी समाज में देखिए, खुद अपनी परंपरा पर जांचिए, परखिए और कायम करके उस पद्धति को मैं आपको बताऊंगा। जब बच्चा पैदा होता है, बच्चा जब पैदा होता है, गांव की अपनी पड़ोसी जो भी महिलाएं उस परंपरा, उस प्रकृति जिसे आप आदिवासी प्रकृति पूजक मानते हैं, आदिवासी को आप मानते हैं, उस प्रकृति आदिवासी जंगल में रहने वाले आदिवासी की जो रीति रिवाज से ही उस महिलाएं लोग जब बच्चा पैदा होता है, उस महिलाएं लोग नदी में जाता है। नदी में जाने के बाद घर में अपनी पद्धति के अनुसार, अपनी उस विधि विधान के अनुसार उसको शुद्ध किया जाता है आदिवासी समाज में। आदिवासी समाज में आपने सही सुना, जो भी तरीका से तौर तरीका से नदी के नहा के आता है जो भी, और उस पद्धति में हल्दी को बहुत बड़ा महत्व दिया है। ये हल्दी आदिवासी समुदाय में भी ऐसा ही है और ईसाई समुदाय में भी ऐसा ही है, ये जस का तस है। और दूसरा पॉइंट में बात करते हैं, दूसरा, जब बच्चे पैदा होके बड़ा हो जाता है, जब पैदा होके बड़ा हो जाता है, जब उसकी मंगनी के समय में आता है, यानी कि उसकी रिश्तेदारी यानी कि उसकी शादी ब्याह करने का टाइम आ जाता है, ऐसे स्थिति में आदिवासी समाज भी रिश्ता तय करते हैं। और जब रिश्ता तय करने के लिए जाते हैं लोग, अपनी समाज के, अपनी आस पड़ोस के लोग जब जाते हैं दूसरे नया परिवार के साथ, उस स्थिति में जब एक दूसरे की नया परिवार जब मिलान होती है, उस स्थिति में आदिवासी समाज द्वारा हणिया या फिर बीड़ी, आप बीड़ी समझ रहे हैं, मैं उस बीड़ी की बात कर रहा हूँ जो पीते हैं और धुआं फूक के निकालते हैं, उस बीड़ी एक दूसरे को संबोधित करते हुए, अपना प्रेम प्रकट करते हुए एक दूसरे को अपनी उस नया रिश्ता का संबंध बनाने के तौर पर ये पद्धति है। आज भी ये पद्धति आप देख सकते हैं, आदिवासी की परंपरा, आदिवासी की सभ्यता पे एक दूसरे को हणिया देकर या फिर बीड़ी दे के ये आदिवासी की पद्धति है। अब देखते हैं ईसाई में, जब ईसाई में भी जब किसी घर में मांगनी करने जाता है तो बीड़ी सिगरेट एक तरफ से हानिकारक पाया जाता है, हणिया एक तरफ से घातक पाया जाता है। इसीलिए हणिया के जगह ईसाई लोगों ने क्या किया, चाय बना के, गरम चाय बना के, जो भी जैसे भी चाय हो, कोई किसी तरह का कोई फर्क नहीं पड़ता है, जैसा भी चाय पानी में कोई किसी तरह का रंग डाल के चाय बनाओ या फिर किसी तरह का पिलाओ, ये मैर नहीं, मैटर नहीं करता है। लेकिन उस चाय को ही एक दूसरे के साथ मेल जोल के, खा पी के, एक नया रिश्ता के साथ, आप सही सुन रहे हैं, एक दूसरे की जो नया रिश्ता बनते हैं उस नया रिश्ता के साथ मेल जोल के पीते हैं। ये पद्धति आज भी है, आदिवासी की परंपरा और ईसाइयों की परंपरा में है। अच्छा, जब बड़ा होके जब वैसी को शादी ब्याह करके ले आता है, शादी ब्याह करके ले आता है, उसी समय में जब लड़की को या फिर कन्या या फिर बोर को घर से बाहर ढो के निकलता है, आदिवासी समुदाय में भी परंपरा ये है, ढो के निकालना, बाहर निकालना, जो मंडप में बाहर निकालना और ढो के भी फिर अंदर ले जाना, ये आदिवासी की परंपरा है। लेकिन वही परंपरा आज भी ईसाई लोग भी ऐसा ही परंपरा है कि ढो के निकालते हैं फिर ढो के अंदर ले जाते हैं कन्या या फिर बोर को, ये आदिवासी की परंपरा है। जब ले जाता है कोई वही कन्या को जब नया परिवार में घर में ले जा ले आता है, जब बेटा की पक्ष में यानी कि अपनी मैके की छोड़ के जब उस कन्या को ले आता है, ऐसे स्थिति में आदिवासी की परंपरा में क्या होती है कि अपनी पूर्वज की सभ्यताओं के अनुसार, अपनी उस परंपरा के अनुसार उस कन्या को, जो दूल्हा को उस अपने समाज में जो नया घर जहाँ पहुंचा है, नया घर जहाँ दूल्हा का घर गया है, उस स्थान पे कन्या द्वारा यानी कि उस वर वधु नवा कन्या द्वारा हणिया या फिर किसी तरह की अपनी अपने से बड़े लोगों को संबोधित करते हुए उसे हणिया दिया जाता है या फिर खाना बांट दिया जाता है। ये आदिवासी की पद्धति है। अब बात करते हैं ईसाई में। ईसाई में भी ये पद्धति है, जब भी नया कन्या कहीं से ले आता है या फिर नया रिश्ता बन के आता है, समाज रीति रिवाज के द्वारा जब लेके आता है तो घर में वही नवा कन्या जिसे आप दूल्हा बोलते हैं, दूल्हा वही दूल्हा आज उन्हीं लोग की परंपरा में, ईसाई परंपरा में वही चाय नाश्ता जो भी चाय, खास करके तो ईसाई में चाय पारंपरिक माना गया है, चाय वही दूल्हा देता है उसी के हाथ से जितने भी उसके बड़े लोग जो, जो भी दादा पुरखा, जो भी दादा भैया, जो भी बाडा बोडो सब जो भी दूल्हा की हाथों से दिया जाता है। ये आदिवासी की परंपरा है। और एक पद्धति, जब नया दूल्हा और दुल्हन की रिश्ता जो बनाने वाले को अगुआ कहा जाता है, उस अगुआ को आदिवासी परंपरा के अनुसार, आदिवासी रीति रिवाज के अनुसार उसको खस्सी का मुंडी दिया जाता है, कलू में या फिर कहीं भी बना के उसको ढो दिया जाता है। ये आदिवासी की परंपरा है। आपने सही सुना, आदिवासी की ये परंपरा है। जब नया रिश्ता जो अगुआ तय करता है, ऐसे अगुआ को सिर, कसी का सिर यानी कि कसी का मुंडी ढो के दिया जाता है, उसके हिस्सा में उसको दिया जाता है या फिर उसको मीट दिया जाता है। ये आदिवासी की परंपरा है। लेकिन आज आप कहते हैं कि ईसाई लोग किस तरह से अपनाया परंपरा। आप कहते हैं आज भी उसी शादी ब्याह में, आदिवासी की शादी ब्याह में पैर धोना, पैर धोते हैं आदिवासी की शादी ब्याह में अपने नया सुमदियों को, अपनी नया मेहमानों को। आज आदिवासी परंपरा में भी ये है और ईसाई लोगों की शादी ब्याह में भी पैर धोना पारंपरिक तरीके से माना गया है। और आज की तारीख में भी ये कल्चर, ये रीति रिवाज आप देख सकते हैं। अपनी नया समधियों को, अपनी नया रिश्ताओं को पैर धो के सम्मान करते हैं, पैर धो के संबोधित करते हैं। आज की ये कल्चर, आदिवासी की कल्चर में भी ये रीति रिवाज आप देख सकते हैं कि नया रिश्ता जब सदी ब्याह में नया रिश्ता आता है तो उसको पैर धो के, पैर धोना पड़ता है, जिससे आदिवासी की ये परंपरा है, कई वर्षों से चली आ रही है। ये ईसाई लोगों के, के घर में भी ये सजा के संवार के रखा है। ये भी पद्धति आदिवासी की है। बड़े होके जब मर जाता है, बड़ा हो, होके जब बूढ़ा हो जाता है, बूढ़ा होने के बाद जब वही आदिवासी की परंपरा में कब्रिस्तान में तोपा जाता है, और यही बड़ी सबसे बड़ी महत्व मूल निवासी की पद्धति है, क्योंकि उसके पास जमीन है, उसके पास जायदाद है, इसीलिए वही अपने जमीन में ही गाड़ देते हैं और गाड़ने के बाद पत्थर से ढक दिया जाता है या फिर उसके ऊपर में पत्थर रख दिया जाता है या फिर उसके सिर के मुंडी की तरह में पत्थर को गाड़ दिया जाता है। यही आदिवासी की सभ्यता, यही आदिवासी की परंपरा है। ये बहुत बड़ी परंपरा है। लेकिन ईसाई धर्म मानने वाले में भी ये परंपरा है। जब पूर्वज या फिर कोई मर जाता है ईसाई समुदाय के लोग में, तो वो लोग भी जब कब्रिस्तान में गाड़ते हैं, कब्रिस्तान में गाड़ने के बाद उसकी मुंडी में, मुंडी तरफ पे उसको मुंडा तरफ में पत्थर से गाड़ दिया जाता है। पत्थर लंबा सा, आप चाहे तो बड़ा पत्थर भी लगा सकते हैं या फिर उसके ऊपर में भी रख सकते हैं। ये आज की तारीख में भी ईसाई लोगों के घर में भी ये पद्धति है। ये मिशनरियों का पद्धति नहीं है। ये रोमन जहां आप बोल रहे हैं मिशनरियों का पद्धति नहीं है, अंग्रेजों का पद्धति नहीं है। आप बोल रहे हैं कि विदेशी परंपरा है, ये विदेशी परंपरा नहीं है, ये आदिवासियों की परंपरा है या कि झारखंड की मूल निवासियों की परंपरा है। ऐसे बचपन से लेके मरण तक परंपरा आदिवासियों का परंपरा ईसाई द्वारा जोगा के सामान करके रखा है। ये बहुत बड़ी महत्व है आदिवासी की कल्चर में। मैं उस ईसाई मिशनरियों की बात कर रहा हूँ जो जिसे आप उली हत्तू, जिसने आप उली हत्तू के 75% पूर्वजों ने माना है, उस ईसाइयों की मैं बात कर रहा हूँ, जिसे आप GEL चर्च यानी कि गोसनर इवेंजेलिकल लुथेरन कलीसिया, कलीसिया का मतलब होता है समुदाय, उस समुदाय के लोग ये परंपरा मनाते आ रहे हैं। जब दूसरा परंपरा होती है, जबकि उसकी गांव में, गांव में भी सीमान में भी पत्थर गाड़ी जाती है, जिसे सीमान धीरी कहा जाता है, और जिसे सत्संग में अलग से पुरखों की परंपरा को सजाने के लिए, संवारने के लिए उस परंपरा पे पत्थर को गाड़ देता है, जिसे शासन दिरी कहा जाता है। ये पद्धति भी आदिवासियों की पद्धति है और ईसाई समुदाय के लोगों में भी ये पद्धति है। आज आप ईसाई की समुदाय के कब्रिस्तान में देख सकते हैं या फिर ईसाइयों की घर या फिर गांव में आप ये चीज़ देख सकते हैं कि ईसाइयों की समुदाय में पत्थर गाड़ा जाता है, जिसका प्रमाण ये देती है कि आदिवासी ही मूल निवासी इस देश का प्रथम निवासी है। ये आदिवासी की परंपरा को सजा के संवार के रखा है। ये आदिवासी की परंपरा है। आज मैंने आपको तीन ऐसे समय के बारे में बताया, बच्चा से पैदा होना, बड़े होना, फिर बूढ़ा होना, मर जाना। और हमारे इंसान की ज़िंदगी में, हमारे इंसान की ज़िंदगी में यही तीन घटना घटती है हमारे अपनी मानव सभ्यता की ज़िंदगी में। इतनी बड़ी सभ्यता है आदिवासी ईसाई मिशनरी द्वारा बनाए गए इस पद्धति में आदिवासी की अपनी पूर्वज की परंपरा को अपना के रखा है। आप जाके चेक कर लीजिए, आप जाके देख लीजिए। लेकिन आज कई ऐसे लोगों ने कमेंट करता है, कई ऐसे लोगों में कमेंट करता है कि क्या सबूत है आदिवासी ईसाइयों के पास, लेकिन बहुत कुछ है बॉस, बहुत कुछ है जिसे आप समझ नहीं सकते, जिसे आप देख नहीं सकते। ऐसे पद्धति ईसाई पूर्वज लोगों ने अपनाया है। जब बात होती है किसी त्यौहार की, आज की तारीख में भी आप त्यौहार किसी ईसाई मिशनरियों के त्यौहार में जाते हैं, नाच गान ढोल नगाड़ा बजाड़ा के साथ नाच गान होती है और उस नाच गान में आदिवासी परंपरा वेशभूषा में भी नाच होती है। शायद आप ये भूल रहे हैं। आज वही आदिवासी, वही ईसाई लोगों के त्यौहार में भी आप बोलते हैं करम बा बुरु, जितने भी आप बोल रहे हैं मागे बुरु छोड़ के करम जैसे लोकगीत को भी गाया जाता है आदिवासी ईसाई मिशनरियों के समुदाय में। ये चीज़ आपको पता होनी चाहिए, आपको जानकारी होनी चाहिए कि ईसाई जो आदिवासी आज जो आप झारखंड में देख रहे हैं, ये लोग 99% ही नहीं 100% आदिवासी लोग ईसाइयों की पद्धति को अपनाए हैं, अपनी पूर्वज की परंपरा को, अपनी पूर्वजों ने जो माना उस चीज़ को अपना के रखा है। ये पद्धति आदिवासी की है और जो भी बचपन से लेके मरण तक ये पद्धति आदिवासियों की है और वही आदिवासी की पद्धति आज की तारीख में भी अभी तक सजा के संवार के रखा है। इस देश का मालिक जिसे आप आदिवासी कहते हैं, उस आदिवासी, या फिर आप कहोगे कि ये नहीं हो सकता तो आप चेक कर लीजिए, जाके बता दीजिए, या फिर चेक कर लीजिए, खुद जाके देखिए कि आदिवासी ऐसे ईसाई लोगों के घर में भी उस पद्धति को, पूर्वज की पद्धति को अपना के रखा है, सजा के रखा है, संवार के रखा है। यह है हमारी सबसे बड़ी पहचान। लेकिन आज सरकार ने ये भी कहा है कि आदिवासी की परंपरा को कोई छेड़छाड़ नहीं कर सकता और इसी का पहचान दिया है कस्टमरी लॉ, जो अपनी पूर्वज की परंपरा को, आदिवासी की परंपरा को कोई छेड़छाड़ नहीं कर सकता। लेकिन आज की तारीख में यही परंपरा ईसाई समुदाय के लोगों में भी सजा के संवार के रखा है। आपने सही सुना। आज कई लोग बोलते हैं कि ईसाई समुदाय के लोग अपनी धर्म, अपनी परंपरा को छेड़छाड़ कर रहे हैं, लेकिन आई कैसे ऐसे ही कई लोग हैं जिसे बलगराने फुसलाने का काम करते हैं। लेकिन ईसाई किसी भी धर्म को, किसी भी तरह की जाति को बरगलाने या फिर ठेस पहुंचाने का काम नहीं किया है, बल्कि उस पद्धति को सही तरह का समझाने या फिर बुझाने का काम किया है। आज की तारीख में भी आप देखते हैं, यदि इस झारखंड में ईसाई मिशनरी ना होता, आज हमारा आदिवासी समझदार शिक्षित कभी नहीं होता, क्योंकि इतिहास इसका गवाह है। जहाँ जहाँ भी ईसाइयों ने रहा वहाँ एसोसिएशन बनाया, एसोसिएशन जहाँ जहाँ भी बनाया वहाँ विद्यालय खोला, जहाँ जहाँ भी विद्यालय खोला आदिवासी लोगों की बच्चे पढ़ाई किया, शिक्षित ग्रहण किया। आज उसी के बलबूते आप जयपाल सिंह मारंग के जयपाल सिंह मुंडा आप देख रहे हैं, आज बिरसा मुंडा देख रहे हैं। आज अगर ईसाई लोगों के स्कूल में अगर बिरसा मुंडा आज पढ़ाई नहीं किया होता, आज हमारा झारखंड बिरसा मुंडा का नाम नहीं आता। लेकिन आज कई ऐसे लोग हैं जिसे अपनी अस्मिता, अपनी परंपरा को नहीं समझ सकते हैं। लेकिन ऐसा ही कई रीति रिवाज है, ये रीति रिवाज जर्मनी मिशनरियों का नहीं है। अगर आप कमेंट करोगे, अगर आप देखोगे कि ईसाई मिशनरी उनकी ये परंपरा है, ये नहीं हो सकता बॉस, ये नहीं हो सकता, क्योंकि ये परंपरा इस झारखंड की मूल निवासी आदिवासियों की परंपरा है। आपने, मैंने आपको बताया बचपन से मरण तक ये परंपरा आदिवासियों की है। लेकिन आज आप कहते हैं ये मिशनरियों की नहीं, आप मिशनरियों को कहते हो ये मिशनरी की नहीं है। आज जर्मनी में जो मिशनरी रहते हैं उसकी ये परंपरा नहीं है। आज भी हमारे घर में जब किसी, किसी के घर में अगर आप जाते हैं मेहमान, आपकी पैर को धो दिया जाता है, लोटा पानी से संबोधित किया जाता है, लोटा पानी से आपको उस पद्धति के अनुसार आपको welcome किया जाता है, स्वीकार स्वागत किया जाता है। ये आदिवासी की परंपरा है, ये मिशनरियों की परंपरा नहीं है। लेकिन आज भी ईसाई के घर में अगर आप जाते हैं तो आपके पैर को धो दिया जाता है या फिर लोटा की पानी से आपको दिया जाता है। ये भी आदिवासी की परंपरा है, आपने सही सुना। लेकिन ऐसे कोलान क्षेत्र में अगर जाइएगा आप तो आपको पता चल जाएगा यही परंपरा अपनाया हुआ इस पद्धति से ही आज कोलान क्षेत्र में अगर आप नया जा रहे हैं तो सबसे पहले आपको लोटा से स्वागत किया जाएगा। ये परंपरा है आज की तारीख में भी। लेकिन कोलान क्षेत्र में मैं आपको बता देता हूं कि कोलान क्षेत्र में अपनी कब्रिस्तान ना होने के कारण आदिवासी मूल निवासी अपनी ही जगह जमीन पर अपनी पुरखों को गाड़ते हैं और उसके ऊपर में पत्थर गाड़ देते हैं या फिर ढाल देते हैं, ढांक देते हैं। ये भी पद्धति आज की तारीख में है। ये आप कहाँ करेंगे, इसको आप कहाँ रखेंगे जिसे आप कहते हो आदिवासी प्रकृति पूजक है या फिर आदिवासी ईसाई है, इसको आप परंपरा को कहाँ कर सकते हैं? मैं समझ सकता हूँ ये जो ईसाई की पद्धति है बाहर की है, विदेशी की है, मैं समझ सकता हूँ। लेकिन आदिवासी लोगों ने, ईसाई समुदाय के लोगों ने जो भी पद्धति बचपन से लेके मरण तक जो भी अपनाया है, आदिवासियों की पद्धति है। आप इसको तोड़ नहीं सकते, मरोड़ नहीं सकते और सरकार ने इस चीज को बदलने से रोका है। कस्टमरी लॉ छोटनागपुर कश्तकारी जिसने आप कहा है, यही कस्टमरी लॉ है जिसे आदिवासी कोई नहीं बदल सकता, कोई नहीं तोड़ सकता। लेकिन आज की तारीख में भी ये पद्धति आदिवासी की समाज में, आदिवासी की रीति रिवाज में है। जब भी अगर आप किसी नए जगह पे जाते हैं तो आपको संबोधित करता है उस पूर्वज की पद्धति से, उस पूर्वज की परंपरा के अनुसार। यह है हमारी आदिवासी की कल्चर और इस झारखंड की कल्चर। आज की तारीख में भी ईसाई मिशनरी, जो भी ईसाई मिशनरी तो कम में चला गया, लेकिन उसके सिखाए हुए पद्धति आज भी अपनाए हैं। लेकिन अपनाते साथ साथ में ही पूर्वज की परंपरा को आज की तारीख में भी अपना के रखा है, पैदा से लेके मरण तक। ये हमारी आदिवासी की पहचान है और इसको कोई नहीं तोड़ सकता, इसको कोई नहीं मरोड़ सकता। जस का तस रहेगा, जब तक धरती रहेगा तब तक ऐसा ही रहेगा। Thank you. Johar Jharkhand.